नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है। आज वैसे प्रश्न लाए हैं जो कि हर विद्यार्थी को याद रहना चाहिए। तो दोस्तों, आप किसी भी एग्जाम में बैठेंगे दोस्तों, वहां आपको इस तरह का प्रश्न पूछे जाएंगे। खास करके अग्निवीर योजना में इस तरह का प्रश्न सैनिक लेवल में ज़्यादा पूछा जाता है। तो देखिए, सबसे पहला प्रश्न है आपका, हम पढ़ रहे हैं, साफ साफ तो दिखाई नहीं देता होगा आपको, लेकिन हम साफ से पढ़ रहे हैं। देखिए, सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? पहला ऑप्शन है हीरा, दूसरा ऑप्शन है प्लेटिनम, तीसरा ऑप्शन है चांदी और चौथा ऑप्शन है एल्युमिनियम। तो सबसे कठोर पदार्थ कौन सा होता है? हीरा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, हीरा होता है। अब अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, कौन सी ओ धातु, कौन सी ओ धातु कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाई जाती है? कौन सी ओ धातु कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाई जाती है? ऑप्शन है A bromine, chlorine, helium, phosphorus. तो कौन सा होगा इस प्रश्न का उत्तर दोस्तों? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ब्रोमीन। ब्रोमीन जो है कि कमरे के सामान्य ताप पर यह द्रव अवस्था में पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि सबसे शुद्धतम जल है, सबसे शुद्धतम जल है समुद्र का, वर्षा का, नदी का या कुएं का? तो सबसे शुद्धतम यानी कि शुद्ध जल है वर्षा का। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, बारिश का जल, वर्षा का जल। अगला प्रश्न है आपका चार नंबर प्रश्न है, सोडियम धातु को डुबा कर रखा जाता है। सोडियम धातु को डुबा कर रखा जाता है किसमें? जल में, ऑप्शन बी एल्कोहल में, ऑप्शन सी पेट्रोल में, ऑप्शन डी केरोसिन यानी केरोसिन तेल में। किसमें रखा जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, केरोसिन तेल में। सोडियम धातु को डुबाकर रखा जाता है किसमें? केरोसिन तेल में। अगला प्रश्न है आपका पांच नंबर, सबसे भारी धातु है, सबसे भारी धातु है। ऑप्शन है लिथियम, ओस्मियम, आयरन, सिल्वर। तो कौन सा है सबसे भारी धातु है आपका? ऑप्शन नंबर बी सही है, ओस्मियम सबसे भारी धातु है। अगला प्रश्न है आपका, पृथ्वी की पर्पटी में निम्न में से कौन सा तत्व सबसे अधिक अधिक पाया जाता है? पृथ्वी के भूपटी, पृथ्वी की भूपटी में निम्न में से कौन सा तत्व सबसे अधिक पाया जाता है? Option A chlorine, option B lithium, option C aluminium, option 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 D chromium. तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। पृथ्वी की भूपट्टी यानी कि पहले परत पर एल्युमिनियम पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, मोमबत्ती का जलना, मोमबत्ती का जलना, मोमबत्ती का जलना कौन सी परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन या भौतिकी परिवर्तन? रासायनिक परिवर्तन या भौतिकी परिवर्तन। तो मोमबत्ती का जलना है आपका रासायनिक परिवर्तन, ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, कपूर को किस विधि द्वारा शुद्ध किया जाता है? कपूर को किस विधि द्वारा शुद्ध किया जाता है? ऑप्शन ए ऊर्ध्वापातन, ऑप्शन बी आसवन। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ऊर्ध्वापातन। कपूर को शुद्ध किया जाता है ऊर्ध्वापातन से। अगला प्रश्न है, नौ नंबर प्रश्न है, सबसे हल्का तत्व है, सबसे हल्का तत्व है हाइड्रोजन, हीलियम, सोडियम, पोटेशियम। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका सबसे हल्का तत्व है हाइड्रोजन, ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? कृषि, विज्ञान, शिक्षा, सेवा। क्या है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका सेवा। आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? सेवा, ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, कौन बीमारू राज्य नहीं है? कौन बीमारू राज्य नहीं है? ऑप्शन है बिहार, मध्य प्रदेश, यूपी यानी उत्तर प्रदेश, उड़ीसा। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका यूपी, उत्तर प्रदेश बीमारू राज्य नहीं है। अगला प्रश्न है बारह नंबर, भारत के केंद्रीय बैंक कौन है? भारत का केंद्रीय बैंक कौन है? ऑप्शन है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, क्षेत्रीय ग्रामीण bank, state bank of India, Punjab national bank. क्या है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा भारत के केंद्रीय बैंक का नाम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय reserve bank, option number A सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका, सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई? सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई? सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई? ऑप्शन ए राजस्थान से, दिल्ली से, तमिलनाडु से, बिहार से। कहाँ से हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा सूचना के अधिकार का आंदोलन राजस्थान से शुरू हुआ। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न आपका, सूचना के अधिकार संबंधी कानून कब बना? सूचना के अधिकार संबंधी कानून कब बना? 2004 में, 2007 में, 2005 में, 2006 में। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा सूचना के अधिकार संबंधी कानून बना 2005 में। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, भारत में पंचायती राज प्रणाली लागू हुई। भारत में पंचायती राज प्रणाली लागू हुई। ऑप्शन ए 28 फरवरी उन्नीस सौ इकसठ, ऑप्शन बी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, ऑप्शन सी 30 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ, या कोई नहीं। तो भारत में पंचायती राज प्रणाली लागू हुआ था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को। ऑप्शन नंबर बी सही है। भारत में पंचायती राज प्रणाली लागू हुआ था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिला से। अगला प्रश्न है, बाढ़ से सबसे अधिक हानि होती है किसको? फसल को, भवन को, पशुओं को या उपयुक्त सभी को। तो बाढ़ से हानि फसल को होती है, भवन को होती है, पशुओं को, यानी कि बाढ़ में जो आता है वह सभी जितना उसके अंतर्गत आता है सबको बहा ले जाता है बाढ़। ठीक है, तो इसमें हो जाएगा सभी। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक आपदा है? निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक आपदा है? तो ऑप्शन ए आग लगना, बम विस्फोट, भूकंप या रासायनिक दुर्घटनाएँ। तो निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक आपदा है? देखिए आग लगाना तो मानव का काम हो जाएगा, बम विस्फोट ये भी मानव का हाथ होगा, रासायनिक दुर्घटना ये भी मानव का हाथ होगा, लेकिन भूकंप आना ये मानव के हाथ में नहीं है क्योंकि ये प्राकृतिक आपदा है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, भूकंप प्राकृतिक आपदा है। अठारह नंबर है, मंदार हिल किस राज्य में स्थित है? मुंगेर, बांका, भागलपुर, बक्सर, कहलगांव।
कहाँ है? तो मंदार हिल है आपका बांका में, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर, कहलगांव तापीय विद्युत परियोजना किस जिला में अवस्थित है? कहलगांव तापीय विद्युत परियोजना किस जिले में अवस्थित है? Option A Bhagalpur, option B Munger, option C Jamui, option D Sahebganj. तो कहलगांव तापीय विद्युत परियोजना अवस्थित है भागलपुर में, ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है आपका बीस नंबर, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस तिथि को हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड किस तिथि को हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था। लास्ट प्रश्न है आपका, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? तो लखनऊ समझौता हुआ था 1916 ईस्वी में लखनऊ समझौता हुआ था। तो दोस्तों ये सभी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न थे। अगर आप अग्निपथ यानी वीर योजना, अग्निवीर योजना में फॉर्म भर रहे हैं तो वहाँ इस तरह का प्रश्न पूछे जाएंगे और हम इसी तरह से प्रश्न दोस्तों हम डेली तीस चालीस प्रश्न लाते हैं और आप देखिए, कमेंट करिए, याद रखिए और आपको जो भी सब्जेक्ट में दिक्कत बुझाए दोस्तों वो कमेंट करिए। तो दोस्तों मिलते हैं कल, जय हिंद जय भारत। और हाँ, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों में शेयर जरूर करें अगर आपको अच्छा लगे तो। धन्यवाद।